हेलो बच्चो मैं सतेन सिंग पिछले क्लास में हम लोगों ने देखा था डाइट पोल और उस डाइपोल मोमेंट के कारण अक्छी इस्तित में व्यादुच्छेत की तिविता कितनी होती है ठीक है आज हम लोग को देख रहा है कि निरक्षी स्थित में एक्विटोरियल पोज स्थित में निरक्षी इस्थित में किसी बिन्दुपर किसी बिन्दुपर वैदुत द्विध्रू के कारण वैदुत छेत्र की तीविता ठीक है तो इस टॉपिक को हम लोग देखें गे। तब से पहले हम डाइगराम बनातों चाहे और डाइगराम के क्या है एक्स है यह क्या है डाइपोल का अकीश आप शेटँ से और यह डाइपोल का बच्चों रिंटर हैं वाइंड और चार है अप्सको आगर इसको आख्वां हम वरिम और यह अच्छ बीडू लेते थो आख्छी कम ज stand वैद उच्छत के तिविता क्या होगी यह क्या होता निरख्षी इस यह इस सेंटर के लंबवत यह 90 डिगरी पर हमने एक पॉइंट यहां ले लिया पी अब यहीं पर यह दूरी किती है आर इसके केंदर से यह दूरी किती है आर आपने देखा था कि यह माइनस आवेस था यह यह क्या था प्लस आवेस था यह इसका एक्सिस था और यहां यह इसका सेंटर इसके सेंटर से आर दूरी पर आपने एक बिन्दू पी लिया था यहां पर अक्छी इस्थिद्म निकाला था और हमने बता था कि अगर 90 अंस पर हो अगर यह 90 अंस पर हो तब क्या होगा यह कह दूरी होती वो यल होगी और ये भी दूरी किती होगी बच्चो यल होगी क्योंकि टोटल दूरी किती होती है टूयल और ये दूरी किता आगर हम इसको मिलाते हैं क्या ये बच्चो ऐसे मिलेगा और इसको मिलाते हैं तो क्या ये ऐसे मिलेगा अब अगर ये पॉइंट भी है है यह पौइंट है कि तीवटा है तो आप जानते हो यह आवे से क्यों आवेस यहाँ से आर इसको कितनी होगी अगर दिशा की बात करें तो आप जानता हो कि अगर दीसा की बात करें तो यहां पर को तो यह हम लिखते चलते हैं यहां लिख लेते हैं प्लस क्यू आवेश के कारड के कारड बिंदू पीपर वैदुत छेत्र की तीवता वैदुत छेत्र की तीवता ठीक है तो यहां पर आगा वैदुत छेत्र की तीवता इवल ले तो कितना होगा बच्चो यह आवेश और यह दूरी यह वाली दूरी अब यह दूरी हमें नहीं पता है जरा देखिए यह कितना है यह कितना है आर है तो यह वाली दूरी कितना हा है ये ऐसे क्या ये एक ऐसे त्रिभूज बना रहा है अगर ये बच्छो आ रहे है ये एल है क्या ये वाले दूरिक करणो होगा और ये होगा आर इसक्राप प्लस क्या होगा एल इसका बताओ बच्छो ये होगा कि रही अगर आप देखो अगर इसे ओ मालो इसे ए मालो इस कुर्ण और एक स्कवा और एकके मान हमें स्क्राइब था मॉरे करो इसक्राइब मतलब से जो दूरी है वह एक ऊतना दूरी यह विव होगा यह तो िवह बिजिए क्या हो जाएका आर स्का यह स्का सेलड डिस्टेंस हो जाए तो ά미 अथा प्लिस की आप से दूरी यह Commissioner खालेंगे तो क्या होजैब बोन भाइबॉर पाई Mr. Nard क्यों बाई-a-is होटा अ दूरी तो दूरी यहां हो जाएगा आर इसका प्लस एलिस्पार करडी में रहेगा रूट में अब इसका इसका है करोगा तो यहाँ से इवन बराबर बाइब फोर पाई एपसले नाड क्यों भाई आर इसक्राप प्लस क्या हो जाएगा वच्छो एलिस कार ठीक है अब ऐसे माइनस क्यूआ इसकर निकालते है माइनस क्यू आवेस के कारण के कारण बिन्दु पीपर पीपर वैद्दु छेत्र की तीवता वैद्दु छेत्र की तीवता तो क्या हो जाएगा बाच एटू एटू बराबर वन भाई फोर पाई एफसलन नाट यहां से क्यों भाई अब देखिये यह लेकिन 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 एक चीज हमें यहां देखना पड़ेगा डारेक्शन क्योंकि वैदूच तीवता एक सदिस रास होती है और बच्चो इसका डारेक्शन अगर देखना है तो हम क्या करेंगे तो सबसे पहले देखेंगे यह प्लस क्यों आवस को रखोगे तो बच्चों क्या होगा यहां प्लस को क्या करेगा अपनी और एक करेगा यह बच्चों एटू की दिशा हो जाएगी समय आगया यह इवन कि घरःक सब्सक्राइब और जब हो बटो आए अगर मैं इसका यहाँ से निकले आता है तो आगर मैं इसका यहां से निकालू, देखिए, क्या यह e1 ऐसे है, e1 ऐसे है, यह बिंदू P है, बच्चो, यह कित तैट इतर, अब इसका दो घटक निकल के आएगा, इसका पहला घटक बच्चो, यह गटक हो गया, और एक यह घटक हो गया, हमने बताया था, आप लोग पढ़े हो कि थीटा जिससे जूड़ा होता है वो हमेशा कॉस थीटा होता है तो यह बच्चो क्या हो जाएगा काईवन कास्थिटा यह 36 घंटक हो गया और यह उर्दवाधर ईवन 100 जिटा बताव बत्चो तो यहां से हम लिख सकते हैं इसका दो घंटक काम करेगा एक उपर की और ईवन saan theta और यहां एक इधर काम करेक्वेंगा यवन कह सीटा समझ में आ गया बच्छो अब यह तो इवन के कारण हो गया अगर इटो की बच्छों बात करे तो ऑन्मित्अ है और यह अगर थेटा है तो बच्छों ये वोगा टूट हो गए तो इसके ब हमकरेंगे तो बच्च अगर इसकी बात हम करें टो ये बिल्दु पी और यह इसका डेक्सन इस्प suis ब्सक्राइब टूट अर्च व्यणगा निकल्स को फिर शेक वरुसों पर है तो 30 गटक होता है और जिससे धीमत नहीं पूस्टा हं वह घ्मैसा क्या होता है उर्धला घ्रटत होता है decision सुर्थ होता है तो अब बता वा दो इटु का सी टा इधर हो गया और इधर आजाये अजीए वाला जो है यह वो जाएगा इस तू साइन ठीटा हो जाएगा समझ याा की नहीं सबताव आप अगर देखें यह दोनों का अलग अलग है और यह दो का लों बिन्दु पी पर ही काम कर रहे हैं अगर इन दोनों को मैं साथ में अगर इसका डाइग्राम बनाओं तो जरा आप देखिएगा मैं इसे मिटा रहा हूँ आप इसे नोट कर लीजिएगा ठीक है तो यहां पर अगर मैं दोनों का डाइग्राम सेट करूं बच्चो तो क्या होगा देखते हैं तो यह बिंदु पी उपर की और E1 sin theta नीचा की और E2 sin theta sin theta इधर की और E1 sin E1 cos theta और इधर की और E2 cos theta और ये बच्चो क्या है E2 है और ये बच्चो क्या है E1 है ठीक है अब यहाँ पर यह चीज़ है यह कोड़ थीटा और यह भी क्या था थीटा तो अब हमें बच्चों क्या देखना है यहाँ पर E की बात करेंगे तो यहाँ पर बच्चों देखो अगर E1 और E2 Q E1 E1 कमान 1 by 4560 Q by R2 plus L2 E2 कमान 1 by 4560 Q by R2 plus L2 क्या दोनों E1 और E2 का सेम है तो इसका मतलब कि अगर यह मान और यह मान बराबर है जरा समझेगा E1 और E2 क्या है बराबर है अगर यह बराबर है तो यह एक दूसरे को क्या करें कैंसिल करेंगे क्योंकि विप्रीद दिसा में है तो इनका जो इफेक्ट हो जाएगा बच्चों क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा मतलब यह दोनों सदिस रासी है एक दूसरे के विप्रीद है और अगर आप इसका टोटल करोगे टोटल अगर आप करोगे तो यह क्या हो जाएगा अपने आप यह दोनों एक दूसरे क्या कर दो दो घ्याटक है यह दोनों थी सामें आप जानता जब दो सदिस एक दिसाम कार्व करते हैं यह सदी सामें भच्चो यह पॉइंट A है और इस पर एक सदिस पी लग रहा है और इधर ही क्या लग रख यू तो इसका जो पहड़ामी आता था क्या पी प्लस क्यों आता था यहां कि दोनों एकिकी समय है तो यह क्या हो जाएंगे अगर यहाप उलगा सैथ की तिवता लेंगे किया हो जाएगा तो यहां क्या हो जाएगा थो लरे दो वयांदौ जोट्र की सब्सक्राइन उकले की नकाले यह बराबर तो दो क्या हो जाएगा इवन पासथीटा प्लस ईटू पासथीटा बता हुआ है कि अगर इन सब की बात करो तो यहां से अगर मैं वेलूपूट करो बात कर बतो तो क्या होगा जरुम अब से मिटा रहा हूं ठीक है आप इसे नोट कर लिजिए थोड़ा मैं यहां से मिटा रहा हूं अगर बच्चो मैं इसी की बात करू तो यहां पर क्या हो जाएगा ईवन इवेक्टर बराबर ईवन कमान बच्चो किता है वन भाई अगर हम देखे तो बच्चो क्या हो जाएगा पास धीटा ठीक है अब जहरा हम देखेंगे यहां पर यहीं वेलू अगर हम देखें बच्चो देखो यह भी सेम और यह भी सेम तो यह एक और यह भी एक क्या हो जाएगा तो दो गुरते वन भाई फोर पाई एपसलन नाट क्यों भाई आर इसका प्लस एल स्वर और इंटू कास ठीटा ठीके बच्चो यह वैलू हो गयी अब यहां बच्चो हम लोग देखते हैं अब हमें यहां क्या चाहिए कॉस्ट टीटा का तो कास्थीटा इसे समीकरण यह बच्चो क्या है ऐ विक्टर हुएै कर 171 अब यहां देखते हैं चुक्कि अगलं इस चित्र में देखे तृभूच पीबी और त्री बोच पीबी और से कशला आगर यहांस बच्चो बात करें तो बच्चो यह क्या वागा त्री भूच हो गया यहuu ये ये पी हो गया ये बी हो गया ये ओ हो गया ये नबे अलसे और ये बच्छो क्या थीटा है ये दूरी किती है ये दूरी किती है ये दूरी किती है और ये बच्छो किता है आर इसकार प्लस एल इसकार है कि नहीं बच्छो अब ये दूरी है अब यहां से अगर बच्छो मे कास ठीटा निकालो क्योंकि यहां सवाल में क्या है कास ठीटा तो अगर बच्चों में कास ठीटा बराबर निकालो तो क्या होता है आधार बटा क्या होता है अब बच्चों बताओ ठीटा का सामने वाला क्या होगा लंब होगा और यह बच्चों क्या होगा आधार होगा तो इह बत्यों क्या हो जाएगा कि नहीं तो यहां पर---- बराबर क्या हो जाएगा आधार कमान कीता है एलहें कोई कमान strip मробलं रूट आर स्कुररं से है प्लस एललिओं फिकए बत्यों यह हो गया अब यहां पर हम क्या करेंगे यहां पर आख दखेए, KOS ZITA कामान, KOS ZITA कामान, समी करर एक मे रखने पर, ठीक है बच्चो तो समीं करद एक में रखते हैं तो समीं करद एक क्या है यह वराबर दो गुटे वन भाई फोर पहई एप्सलें नाट और यहां से क्या है बच्छ्छों यहां से क्या है यहां से ग्यों बाइग कै worst lihat lag और कास्सीटा है तो यहाँ पर बच्चो अगरए कास्टीटा है तो इसकर गिज़ता ये वैलू पुट कर सकते हैं तो यह हां पर वैलू अगर हम पूट करेंगे तो ईल बटा इस्कावर रूट रार इसका प्लस एल इसकार स्ट You अच्छा एक चीज़ देखिए गा बच्चो जैसे करड़ी यक्स है इसका रूट यक्स है तो इसको हम एक बटा दो लिख सकते हैं कि नहीं तो ऐसे ये करड़ी हटा के मैं इसके उपर एक बटा दो लिख सकता हूँ तो लिख सकता हूँ तो यहाँ पर क्या होगा E बराबर जिरा देखिए मैं इसको इसके साथ लिखता हूँ 1 by 4 by epsilon 8 Q into 2 का गुड़ा यल में करें क्या 2 यल हो जाएगा बटे यह value लेते हैं R square प्लस L square अगर मैं इसकी घात एक मान लूँ और यह बच्चो यह वाला ले ले तो R square प्लस L square इसकी घात बच्चो एक बटा 2 ले ले तो अगर यह क्या है ढाधार समान है अगर यह आधार समस्मान है तो घात क्यों हो जाए गराइकर जूड़ेगा तो एक में अगर एक बटाह दो जोड़ख rally like सब्सक्राइब बटा दो तो यहां से यी बराबर वन भाई फॉर पाई एफसलें नाट और यह देखिए क्यों इन टू टू इन क्या होते बच्छो पी होता है डाइपल मॉमेंट होता है न और यहां से क्या हो जायगा आर इसका प्लस ऐसका गाट किता तीन बटे दू हो जाए गाए दू क्ल हम लोग क्या जानते हैं यह जानते हैं कि जो R का माना होता है वह L से बहुत बड़ा होता है तो R की तardonमें जो L का माना होगा वह क्या होगा नगड' R3, 0 हो जाएगा तो इस L इसक्वार के जगापद हम लोग एफसलनाट पी अपान आर इसका घात कित्ता तीन बटे दो कित्ता हो जाएगा तीन बटे दो अब बच्चों देखो घात के घात क्या हो जाएगा गुड़ा हो जाएगा तो आर इसका घात तीन बटे दो है अगर मैं इसका लिखूंगा तो दो गुड़ते तीन बटा दो तो क्या से लाइब नहीं तो आयसे हम यहां पर लिख सकते हैं बच्शो वान बाई फोर पाई एफ्सलनine डबी अपान यहां क्या हो जाएगा और किया होगी वैद्व च्छत की तीवरता हो गई ठीक है बच्चो और इसका मात्र क्या होगा न्यूटन प्रति हुलाम हो जाए तो यह वैलो आ गया निरक्षिए इस्थित में दूधरों के कारण तो आगे बात करते हैं बच्चो यहां पर तो अब यहां हम जब बात करेगे इसका दिशा की डायरेक्शन डायपोल का जो डायरेक्शन आवाइदुच्छत की तीवता की दिशा क्योंगी योकि जो वैदुच्छत होता है अब बच्चो वैदुच्छत की तीवता की दिशा तो बच्चो वैदुच्छत की तीवता की दिशा जरा समझेगा कहां से कहां होगा अगर हम यहाँ देखें यह चित्र थोड़ा बना के फिर से देखें यह डाइपोल है यह माइनस क्यू है यह क्या है प्लस क्यू है और यह बच्चो क्या है इसका सेंटर और यहाँ पर दोनों है एवन पास थीटा और यह दू कास थीटा यह एक दूसरे को बच्चो क्या कर दिए है इसका मान क्या होगा जीरो तो जो नेट वैदु छेत्र वैदु छत की तीविता की दिशा भी किधर होगी इधर होगी लेकिन हम कैसे लिखेंगे हम कैसे लिखेंगे आप जानतों जो पी की दिशा है जो पी की दिशा है यह क्या डाइपॉल मॉमेंट है डाइपॉल मॉमेंट और इसकी दिशा हमेशा रिडातमक आवेस से रिडातमक चार्ज से कहा होता है धनातमक चार्ज की और निगेट्व चार्ज से पास्ट्व चार्ज की और होता है अगर बच्चो ये निगेट्व चार्ज से पास्ट्व चार्ज की और होता है तो इसकी दिसा बच्चो कहा होगी कुछ इस प्रकार से होगी ये डाइपोल की दिसा अब कि अगर इसी के पैरलल देखा जये क्या यह है तो इसकी दिसाड डाइपॉल की दिसा i निडॉक्षी इस थित ओंधरन के तेविता की धिशा है वो डाइपोल के समानतर विपरीद दिसा में होगी समभा गया यह डाइपउल के पर दैहने समानदुरी पर और यह इधार एट यह ďँड़ डाइपोल के समानतर उसके विपरीद दिशा में होगी ठीक है तो यहां पर बच्चो इसकी दिशा की अगर मैं बात करूँ डारेक्शन की बात करूँ तो बच्चों हम लिख लेते हैं डारेक्शन तो निरक्षी इस्थित में निरक्षी इस्थित में वैदूत चेत्र की तिव्रता की दिशा, वैदुत द्विधुरू की अक्ष के समांतर, अक्ष के समांतर, तथा वैदुत द्विधुरू, वैदुत द्विधुरू, आघोर के, के विपरीत, दिशा में होता है, लिदक्षी इस तिद में वैदुत छेत की तिवता की दिशा, वैदुत द्विधुरू के अक्ष के समांतर, ये क्या है वैदू दूधू है और इसके अक्ष के समांतर समांतर क्या बच्चो यही होगा समांतर तथा वैदू दूधू के आघूर के विप्रित दिशा मतलब दूधू का आघूर की जो दिशा है वो इधर है तो इसकी दिशा कहा है इधर समांतर और विप्रित दिशा में होता है ठीक है तो हम लेक सकते हैं अर्थाथ अर्थाथ पास्ट्व्क चार्ज से कि निगेट्व चार्ज की और अरथ यह तो एक चीज देखेंगे हम हम लोगोंने देखा था एक अक्षी इस्थिति लोगों ने देखा अब यहां पर एक बात बच्चों करेंगे अक्छी इस्थित की अगर बात करें, अक्छी में एक्सियल पोजीशन में, एक्सियल पोजीशन की अगर बात करें, तो E का जो मान आया था, 1 by 4 by epsilon not, 2 P upon क्या आया था? कि अरकियु बाया था अगर बच्चो निरक्षी की बात करें निरक्षी स्थित की बात करें इक weka cum quot形 की बात करें ब्चो तो यी बराबर वनदर अने फ्टया प्रो टीर किए टेकर दोनों में अंतृण क्या है तो यहां पर अगर हम देखे इसको ले चले तो क्या इसमें टूबी है तो हम इसको लिख सकते हैं वन बाई फोर पाई एसलें नाट पी बटा आर तो हम लिख सकते हैं यह यहां पर टू इतना ठीक है बच्छो तो यह क्या हगया अगर यह एक्सीटर पोजीशन का है तो हम लिख सकते हैं यहीं क्या है एक्विटोरियल तो यह बच्चों वादुच्छत की तीवता जो होगी यहां पर यह क्या है यह अगर बात करें यह क्या है एक्विटोरियल का है यह एक्विटोरियल का है तो हम यहां लिख सकते हैं एक्विटोरियल E Axial बराबर दो गुर्टे क्या होगा E Equatorial E क्या होगा Equatorial समझ मा गया तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं मतलब कि E अक्षी बराबर दो गुर्टे E निरक्षी है तो हम कह सकते हैं जो निरक्षी स्थित का वैदुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष कि हम यहां से देखे इस चीज़ को कि आगर हम यहां से निलक्षी देखे इन रखषी क्या होगा इन रखषी और अबराबर क्या हो जाएगा इ striving व्याल disposition nah तो हमें सक्रों करो के अक्ष्ये का आधा कर दो के तो निल्रख sust आजाएगा यह बच्छो टोटल इसकी बात थी क्लियर ओवर्चो अच्छा हम यहाँ पर एक पॉइंट की और बात करेंगे बच्छो जैसे हम लोगों ने देखा की वैदुच्छत की तीवता का जो मात्रक होता है वो क्या होता है एक धीन यूटू अ प्राथिकुलाम होता है एक शयाय की तीवता का जो मात्रक होता है क्या टवितर प्रतीकूलाम वैदुच्छ अ एक यूट अ कि दूरता का मात्रक क्या होता है बच्चो न्यूटन प्रतिकुला क्या यही होता है न्यूटन प्रतिकुला ठीक है बच्चो एक मात्रक और होता है देखते हैं हमारा फर्मूला क्या है वन वाई-फॉर-पाई-फिलेंट, क्योबस ते लिए अर इसका है, एक मात्रफ और देखते है, अगर बच्छों इसकी बात करें, इसका मात्रफ क्या होगा, तो ंटन, इन्टु मीटेंटर, इसका पर कुलाबस ते नहीं, मैंने बताया था, इसका मात्र क्या होता, पर नूटन इल्टू मीटर्स का पर कुलाम इसकार क्योंकि one by four πई epsilon not का मान होता है 9 in to 10 to power 9 Newton in 2 meters का पर कुलाम इसकार ठीक है बच्चो ये क्या होता है value होता है अब यहां से बच्चो हम लोग देखें गए और यहां से यह क्या है क्यों है क्यों अब एक काम करो एक मीटर काटो दोनों मत काटना क्या हो जागा नूटन इंटू मीटर और एक कुलाम से एक कुलाम यहां कट गया न्यूटन इंटू मीटर बटे यह क्या हो जब कुलाम और यहां एक एक कटा है ना तो एक मीटर अब आप जानतों न्यूटन इंटू मीटर क्या होता है बच्छों जूल होता है क्या न्यूटन अगर देखा जाए Newton into meter क्या होता है, Joule होता है क्योंकि Car बराबर क्या होता है बल गोड़ते, विस्थापन विस्थापन बल का मातरक Newton विस्थापन का मातरक meter, और यही क्या हो जाए कि बच्चो Joule, तो यह बच्चो क्या होगा जूल बटे कुलाम, जूल बटे कुलाम, इंटू मीटर, अब बच्छो एक चीज बताओ, आपने कच्छा दस में V बराबर W अपने क्यू पढ़ा है, अगर देखा जाए तो विभाव बराबर कार बटा आवेस, आपने कच्छा दस में पढ़ा है, बहुत अच्छे तरीके से तार का मात्र क्या होता है, जूल, आवेस का मात्र कुलाम, तो जूल प्रति कुलाम, और यही बच्छो क्या कहलाता है, वोल्ट कहलाता है, वोल्ट, तो जूल प्रति कुलाम, बच्छो क्या हो जाएगा, वोल्ट हो जाएगा, और यह बच्छो क्या है, मीटर, तो वोल्ट पर मीटर ठीके बच्चो mattered part 100 जो चाहिए यह मातरक कर जए है के दो n picture हैं पुल्हों अच्छा आवि एक चीज़ के और मैं बात करूं यहां पर तो अगर इस है डायपॉल हो DO तो यहांपर क्या होगा इबराबर क्या होता है one by four five epsilon not पी अपान क्या होता है आर क्यूब ये था ड़ाइपोल का फर्मूला तो यहांसे देखे इसका मत्रक्या होगा Newton in two meters क्या और बटे कुलाम इसवार और इसका ड़ाइपोल का कुलाम इंटु क्या हो जाएगा बच्छों मीटर हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा बच्छों यहां मीटर क्यों आर है आर का मतलक क्या होगा मीटर तो यह क्या हो जाएगा बच्छों मीटर क्यों अब बच्छों यहां से देखते हैं यहां से अगर बात करें तो यहां क्य क्या हो जग मीटर क्योंकि यह दो से एक कटा है तो यहां कितना बचा है एक बचा है ना तो यहां सी हो गया एक कुलाम से कुलाम कट गया तो न्यूटन इन्टू मीटर कुलाम इन्टू मीटर न्यूटन इन्टू मीटर बच्चो क्या हो गया जूल हो गया और यह बच्चो क्या है कुलाम है सी क्या है कुलाम और यह क्या है मीटर तो जूल प्रति कुलाम बच्चो क्या हो गया वोल्ट हो गया क्या हो गया वोल्ट और यह बच्च बच्छा क्या बटे में मीटना तो वोल्ट पर मीटर तो दो के दोनों चीज क्या है बच्छो सेम है तो यह था निरक्षी इस्थित में वैदुच्छत की तीविता ठीक है बच्छो तो अगर वीडियो आपको पसंद आया अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को ज्यादा ग्रूप में आप शेयर कीजिए और अपने दोस्तों को बताईए कि ज्यारा सक्राइडिमी पर आप फिजिक्स बहुत अच्छे सपड़ सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जलूर सब्सक्राइब करें और आप हमारा भी हल्प करें ताकि कि हम भी इंप्रूफ हो सके हम भी आगे बढ़ सके और आपको भी आगे बढ़ा सके ठीक है बच्चो थैंक्यूर्ट